Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, उत्तर प्रदेश स्टेट में stray vacancy round की वैकेंसी फिल करने के लिए रूल चेंज हो चुके हैं। रूल ये है कि ये इस बार ऑनलाइन होगा और ये यूपी डीजीएमई द्वारा करवाया जाएगा। इसमें जो mop up राउंड के बाद सीटें वैकेंट रहती हैं उनका ऑफलाइन कंडक्ट होता था stray vacancy round, लेकिन ये ऑनलाइन कंडक्ट होगा इस बार से। तो यूपी डीजीएमई ने इसके regarding ये नोटिस दे दिया है। तो आइए एक बार इस नोटिस के बारे में जानकारी ले लेते हैं हम। तो इसमें लिखा है कि mop up राउंड के पश्चात रिक्त सीटों हेतु stray vacancy round का आयोजन ऑनलाइन के माध्यम से संपन्न करवाया जाएगा। इस पर आपको वन थाउजेंड रुपीज पे करके registration करना है और इसके बाद में जो सिक्योरिटी मनी है, government की कंडीशन में थर्टी थाउजेंड है, private medical की कंडीशन में टू लाख रुपीज है और private डेंटल की कंडीशन में वन लाख रुपीज ऑनलाइन डिपॉजिट किया जाएगा। जिन्होंने पहले करवा रखा है उनको ज़रूरत नहीं है, लेकिन जो फ्रेश registration करना चाहते हैं उनके लिए इतना अमाउंट पे करने की ज़रूरत होगी। Stray vacancy round में वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जिनको first round, second round और mop up राउंड तक कोई seat अलॉट नहीं हुई है यूपी स्टेट से। मैं फिर बता देता हूं, वही कैंडिडेट एलिजिबल होंगे जिनको अलॉट नहीं हुई है यूपी Counselling के थ्रू फर्स्ट, second और mop up राउंड में। इसके अलावा अगर किसी को दूसरे स्टेट में भी या फिर all india quota से भी seat अलॉट हो गई है तो वो भी कैंडिडेट यहाँ के stray vacancy round के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे जो ऑनलाइन होगा। अभी stray vacancy round में ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होगी तो आपको सभी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स उस समय प्रोड्यूस करने होंगे। Stray vacancy round में अगर कोई स्टूडेंट seat अलॉट करवा लेता है और उस पर ज्वाइन नहीं करता है तो वो 2024 की यानी कि अगली साल वाली Counselling के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा। यूपी स्टेट की अगली साल की Counselling के लिए एलिजिबल नहीं रहेगा। ऐसा ही ऑल इंडिया में रूल है। ऑल इंडिया में तो रूल ये है कि वो अगली बार Exam ही नहीं दे पाएगा, लेकिन यूपी स्टेट में ये रूल है कि अगर कोई यूपी स्टेट के stray vacancy round में seat अलॉट करवा लेता है और उस पर ज्वाइन नहीं करता है तो वो यूपी स्टेट की अगली Counselling 2024-25 की, नेक्स्ट ईयर 2024-25 की Counselling में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता है। ये क्लियर रूल है।
और ये stray vacancy round के रूल आ चुके हैं, ऑनलाइन होगा। तो अगर जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक seat अलॉट नहीं करवाई यूपी स्टेट से, वो stray vacancy round में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। government की कंडीशन में stray vacancy round, government या private की कंडीशन में भी यूपी में stray vacancy round में सीटें बहुत ही कम रहती हैं, न के बराबर ही रहती हैं। तो ये जानकारी थी यूपी स्टेट के नए रूल के बारे में। मिलेंगे नई अपडेट के साथ में नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।